Welcome everyone. हमारा आज का जो चैप्टर है वो क्लास टेंथ की supplementary book footprints without feet में से है और ये इस बुक का फिफ्थ चैप्टर है और इसका टाइटल है footprintswithoutfeet. जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, क्योंकि footprintswithoutfeet यही तो आपकी सप्लीमेंट्री बुक का नाम भी है और आज का जो हमारा चैप्टर है वो भी है footprintswithoutfeet. तो बेसिकली ये स्टोरी एक ऐसे साइंटिस्ट के बारे में है जो एज ए साइंटिस्ट बहुत इंटेलिजेंट तो है, लेकिन एज ए ह्यूमन बीइंग वो बिल्कुल भी अच्छा इंसान नहीं है। दरअसल वो एक ऐसी ड्रग के इन्वेंशन पर काम कर रहा था, एक ऐसी दवाई बना रहा था जिसे लेकर इंसान इनविजिबल हो जाता है, जिसे खाकर, अ, वो इस तरह से इंसान हो जाता है इनविजिबल, डिसअपियर हो जाता है कि जैसे उसे कोई देख ही नहीं पाता, राइट। और वो इसमें सक्सेसफुल भी हो गया। वैसे आपने मिस्टर इंडिया मूवी तो देखी होगी, उसमें जो अनिल कपूर का जो रोल है वो लगभग ऐसा ही है कि वो एक वॉच पहन लेता है और वॉच पहनने के बाद वो एकदम इनविजिबल हो जाता है, उसे कोई भी नहीं देख पाता। तो सेम यही कॉन्सेप्ट यहाँ पर है कि, अ, जो साइंटिस्ट है वो एक ऐसी ड्रग बना लेता है जिसे पीने के बाद वो भी इनविजिबल हो जाता है, उसे कोई भी नहीं देख पाता, राइट। लेकिन उसने इस बात का कोई अच्छा, अ, जो है काम नहीं किया, इस बात से उसने इस बात का मिसयूज करना शुरू कर दिया, फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया। वो एक लॉलेस पर्सन बन गया, एक क्रिमिनल बन गया और उसने लोगों को तंग करना शुरू कर दिया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर और जानते हैं उस साइंटिस्ट के बारे में जिसने इतनी अच्छी इन्वेंशन की लेकिन बाद में उसका मिसयूज किया। तो ये चैप्टर बेसिकली लिखा है एच जी वेल्स ने। H G Wells, Herbert George Wells, ये एक बहुत ही फेमस इंग्लिश राइटर हैं और वो अपने साइंस फिक्शन के लिए, यानी कि साइंस पर बेस्ड वो फिक्शन मीन्स नॉवेल्स लिखते हैं और इसके लिए वो वर्ल्ड फेमस हुए हैं। और ये जो प्रेजेंट चैप्टर है ये भी उनकी एक science fiction based novel the invisible man का एक एक्सट्रैक्ट है, राइट। तो, अ, चैप्टर की शुरुआत होती है दरअसल जब दो बॉयज मड में यानी कि कीचड़ से बने हुए दो पैरों के निशान देखते हैं। वो उन्हें फॉलो करते हैं लेकिन कोई इंसान उन्हें दिखाई नहीं देता। उन्हें नहीं पता चलता कि ये निशान किसके हैं, ये यहाँ पर कैसे दिखाई दे रहे हैं। और थोड़ी देर में वो निशान एकदम गायब हो जाते हैं, क्योंकि आप सपोज कीजिए कि कीचड़ में, मड में अगर, अ, किसी इंसान के पैर भरे होंगे तो वो कुछ देर तक तो जैसे मान लीजिए वेट रहेंगे, गीले रहेंगे तो वो दिखेंगे, लेकिन जैसे वो ड्राई हो जाएंगे वो दिखना बंद हो जाएंगे और कोई इंसान उनको दिख ही नहीं रहा था। तो दोनों बॉयज़ जो हैं वो बहुत ही सरप्राइज रह जाते हैं, दंग रह जाते हैं। तो ये निशान अब हमें ऑथर बताते हैं कि किसके हैं। ये निशान है दरअसल Griffin, G R I double F I N नाम के एक साइंटिस्ट के, राइट, जिसने वो रेयर ड्रग इन्वेंट की थी जिसे पीकर उसकी बॉडी जो है वो ट्रांसपेरेंट हो गई, यानी कि बिल्कुल ग्लास की तरह से, एकदम शीशे की तरह से हो गई, राइट। लेकिन, अ, उसने इस बात का गलत इस्तेमाल शुरू कर दिया। अब क्या-क्या उसने गलत इस्तेमाल किया इस बात का, वो जान लेते हैं। देखिए, सबसे पहले तो उसने उसी मकान में आग लगा दी जिसमें वो रेंट पर यानी कि किराए पर रहता था।
फिर वो वहाँ से भाग गया ओके तो जब वो भाग गया था, तब उन बॉयज़ को जैसे उसके पैरों के निशान दिखाई दिए थे। लेकिन भागने से पहले जो है उसने अपने सारे के सारे कपड़े उतार दिए थे, क्योंकि मान लीजिए जो ड्रग थी उसे लेकर उसकी बॉडी तो इनविजिबल हो सकती थी, लेकिन अगर वो कपड़े पहनेगा तो फिर ऐसा लगेगा कि भी वहाँ पर जैसे कोई है राइट तो ये बात दरअसल लंदन की है, ये जो हमारी सेटिंग है स्टोरी की, फ़िलहाल इस समय लंदन की बात चल रही है और विंटर यानी कि सर्दी का मौसम था तो कोई उसे पकड़ ना सके, इसलिए उसने अपने कपड़े जो हैं वो सब निकाल दिए। हालाँकि बहुत ठंड थी, लेकिन अगर वो ये चाहता था कि भी कोई उसको पकड़ ना सके, राइट, क्योंकि उसने काम ऐसा कर दिया था, उसे मकान में आग लगा दी थी, राइट, तो उसने कपड़े उतार, उसे अपने कपड़े उतारने पड़े, क्योंकि केवल बॉडी ही जो थी वो केवल उस ड्रग से इनविजिबल हो सकती थी, कपड़े नहीं, right. So in this way Griffin manage to escape from the two keen boys observation और फिर अपने आप को गर्म करने के लिए वो एक बड़े से स्टोर में चला गया अपने आप को गर्म करने के लिए, राइट, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे गर्म कपड़े थे और वो स्टोर के अंदर घुस गया, राइट, और उसने उसे उस समय क्या था कि स्टोर के बंद होने का टाइम हो गया था और फिर जो है उसने अपने आप को वार्म करने के लिए बहुत सारे कपड़े पहन लिए और वो छुपकर वहीं पर ही बंद रहा। वहाँ पर एक किचन थी और किचन में उसे खाने का भी कुछ सामान मिल गया, जैसे उसे मीट मिल गया और जैसे वाइन मिल गई, ओके, तो उसने ये सब चीज़ें भी खाई तक ताकि वो कंज्यूम कर सके कुछ कैलोरीज और अपने आप को वार्म कर सके। और फिर वो वहाँ पर आराम से सो गया। वो जो डिपार्टमेंटल स्टोर था वो बंद हो चुका था। अगर मान लीजिए वो सुबह जल्दी उठ जाता तो वो जैसे बच जाता, राइट, क्योंकि वहाँ से निकल जाता। लेकिन उसकी आँख खुली जब जो असिस्टेंट थे, मीन्स वहाँ पर काम करने वाले जो भी सर्वेंट वगैरह थे, वो वहाँ पर आ गए, ओके। और जैसे ही उन्होंने उसे देखा, क्योंकि उस समय उसने कपड़े पहने हुए थे और वो आराम से सोया हुआ था कपड़ों के ढेर के ऊपर, तो जैसे उन्होंने देखा उन्होंने उसे पकड़ने की कोशिश की और वो भी वहाँ से भाग गया, राइट। अब भाग गया और वो पीछे पीछे दौड़ रहे थे कि भी ये कौन इंसान था जो यहाँ पर सो रहा था या जो भी था। तो उसे अब क्या हुआ कि इनविजिबल होने के लिए फिर से क्या करना पड़ा, फिर से अपने कपड़े उतारने पड़े। अब इसके बाद वो पहुँचा एक थिएटर कंपनी में। थिएटर कंपनी आप समझते ही हो कि जहाँ पर जैसे मान लीजिए नाटक वगैरह बनाए जाते हैं, राइट, प्ले, ड्रामा, तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स होते हैं, उनके अलग अलग डायलॉग्स वगैरह होते हैं और उसके हिसाब से उनके कॉस्ट्यूम्स भी होते हैं। तो वहाँ पर बहुत सारी कॉस्ट्यूम्स थी। अब उसने ग्रिफिन ने ये सोचा कि वो यहाँ से हेल्प ले सकता है, वो ऐसी ऐसी चीज़ें यहाँ से ले सकता है पहनने की जिससे कि वो अपने आप को डिस्गाइज कर सकता है, राइट। जैसे उसे बैंडेजेस मिल गई वहाँ पर, कुछ डार्क ग्लासेस मिल गए अपनी आँखों पर लगाने के लिए, एक फॉल्स नोज यानी कि नकली नाक जैसे लगाने के लिए मिल गई और विस्कर्स वगैरह उसको मिल गए, राइट। अब उसने इस तरह का गेटअप ले लिया कि जैसे उसने अपने आप को पूरा कवर कर लिया, उसने अपने फेस के ऊपर पट्टियाँ बाँध ली, विस्कर्स लगा लिए, ग्लासेस, ओके, और फिर उसने एक शॉपकीपर को वहाँ पर लूट लिया और उसका सारा का सारा जो मनी था ही रॉब्ड दैट. और फिर उसने सोचा कि अगर वो इसी तरह से लंदन में रहा तो उसके लिए बहुत बड़ी मुसीबत हो सकती है। और उसने प्लान किया कि अब वो यहाँ से चला जाएगा कहीं दूर, ओके। तो वो एक आईपिंग नाम के विलेज में, I P I N G, आईपिंग नाम के विलेज में पहुँच गया। वहाँ मिसेस हॉल थी, उनके पास उसने जो है अपने अपने लिए कमरा बुक कर लिया, राइट, मतलब अपना रूम ले लिया। और फिर इस वहाँ पर वो पहले से ही उसने मिसेस हॉल से ये बोल दिया कि आप मेरे से एडवांस ले लीजिए, क्योंकि वो देखिए शॉपकीपर को वहाँ से लूट के लाया था, ओके। तो पैसे तो उसके पास थे ही। उसी मिसेस हॉल से कहा कि आप मेरे से बेशक एडवांस ले लीजिए, लेकिन मैं यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम के लिए आया हूँ, तो आप मुझे कभी भी डिस्टर्ब मत करना, ओके। और एडवांस आप रख लीजिए, नो प्रॉब्लम, और मैं यहाँ पर रहूँगा। और ये जो है कहते हैं, अगर आप ये सोच रहे हो कि ये पट्टियाँ वट्टियाँ मैंने क्यों बांध रखी हैं अपने फेस पर, तो उसका भी रीज़न उसने पहले एक्सप्लेन कर दिया मिसेस हॉल को। उसने बोला कि ये जो पट्टियाँ हैं ये इसलिए बांधी हुई है मैंने क्योंकि मेरा एक एक्सीडेंट हुआ था, okay. And he also told her that he did not want to be disturb, कि मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे, क्योंकि मिसेस हॉल थोड़ा सा उससे फ्रेंडली होने की कोशिश कर रही थी और वो ज़्यादा बातचीत उससे नहीं करना चाहता था। चलिए उसने वो एडवांस दे दिया जो पैसे थे उसके पास। अब देखिए जो ड्यूरेशन था, ओके, जिस जितने ड्यूरेशन के लिए उसने वो कमरा लिया था वो ड्यूरेशन भी ख़त्म हो गया था। अब उसको आगे नहीं रहना था फर्दर वहाँ पे, तो उसे और भी ज़्यादा पैसे देने थे, राइट। तो इस चीज़ के लिए उसने क्या किया, एक क्लर्जी मैन को लूट लिया। क्लर्जी मैन जो है ये कौन होते हैं, ये होते हैं दरअसल ऐसे लोग जो चर्च में काम करते हैं, राइट। जैसे प्रीस्ट होते हैं, पादरी होते हैं, क्लर्जी मैन भी चर्च में काम करते हैं, अपनी सर्विसेज देते हैं। और उसने उसे लूट लिया। क्लर्जी मैन और उसकी वाइफ जो है, जब वो उन्हें लूटने के लिए आया तो उसने अपना जैसे इनविजिबल वो हो ही गया था, और उन्होंने कोशिश भी की कि भी उनको ऐसा महसूस हो रहा था कि ड्रॉर में से जैसे कोई पैसे निकाल रहा है, और बहुत ही उनको स्ट्रेंज ये चीज़ लग रही थी कि किस तरह से उनके ड्रॉर में से पैसे निकाले जा रहे हैं, कैसे उन्हें लूटा जा रहा है। और वो एक पोकर यानी कि एक मेटल की रोड लेकर आया क्लर्जीमैन, उसे मारने की कोशिश की, लेकिन वो किसे मारे, उसे तो कोई दिख ही नहीं रहा था। And still he was robbed, फिर भी उसे लूटा जा चुका था। अब वो जो पैसे हैं इधर से जो है मिसेस हॉल के पास वो गया और उसने उसको पैसे दे दिए, राइट। लेकिन मिसेस हॉल को है उसके ऊपर कुछ शक हो गया, क्योंकि एक दिन उसने उसका कमरा खुला हुआ देख लिया और उसके रूम के ऊपर वो जो बैंडेजेस, बेड के ऊपर बैंडेजेस और जो भी सामान था उसने जो लगा रखा था वो सब इधर उधर बिखरे हुए थे। इसी दौरान पता चला कि क्लर्जी मैन के साथ भी एक बहुत ही स्ट्रेंज सा जैसे मान लीजिए इंसिडेंट हुआ है और किसी ने उसे इस तरह से लूटा है कि उसके सामने चोरी हो रही है और उसको ये नहीं समझ में आ रहा कि वो किसे पकड़े, राइट। तो इतने में ही क्या है कि पूरे के पूरे आईपिंग में इस तरह से तहलका मच गया कि कुछ तो ऐसा मतलब स्ट्रेंज वहाँ पे हो रहा था और सभी का जो शक है वो इसी साइंटिस्ट के ऊपर गया, ओके। अब मिसेस हॉल जो है वो थोड़ा सा कंफर्म करने के लिए उसके रूम में चली गई और वहाँ पर जो है जैसे इसको वो जो है ग्रिफिन नहीं दिखाई दिया। तो उसने वो एकदम से जैसे वो गई तो जो फर्नीचर था, टेबल, चेयर जो भी रखी थी, चेयर ने उसके ऊपर अटैक किया। मीन्स जो ग्रिफिन था वो इनविजिबल था उस समय उस रूम में, उसकी जो जो सामान था वो ऐसे बेड पर बिखरा हुआ था और वो जो चेयर है उसने ग्रिफिन ने मिसेस हॉल के ऊपर उठाकर मारी। जो फर्नीचर था, मिसेस हॉल बहुत ज़्यादा डर गई, ओके, क्योंकि उनको लगा कि ये हो सकता है कि ये जो साइंटिस्ट है कुछ ना कुछ यहाँ पर गड़बड़ काम कर रहा है, हो सकता है वो कोई विच का मीन्स जादू वगैरह, ब्लैक मैजिक इस तरह से कुछ कर रहा है और बड़ा उसको ये फील हो रहा है सुपर नेचुरल पावर जैसे यहाँ पर है उसी साइंटिस्ट की वजह से। और वो ये कोशिश कर, वो सोच रहे थे कि यहाँ पे कोई स्पिरिट्स हैं या ये उसका जो घर कमरा जो है ये इसके साइंटिस्ट की वजह से हॉन्टेड हो चुका है। उसे ग्रिफिन दिखाई नहीं दिया, लेकिन उसे अब ये लग रहा था कि ये जो कुछ भी उसके साथ स्ट्रेंज सी बातें हो रही हैं कि फर्नीचर उसके ऊपर अटैक कर रहा है, उसकी मदर की चेयर थी वो जिसने उसके ऊपर अटैक किया था, she was so disturb, even she was injured, okay. तो उसे लग रहा था कि सारा का सारा जो काम है ये ग्रिफिन कर रहा है और कोई नहीं। अब सभी का जो शक था कुल मिला के जैसे ग्रिफिन पर ही जा रहा था, राइट। क्लर्जी मैन ने भी जैसे पुलिस में रिपोर्ट कर दी और फिर इतने में जो है मिस्टर जेफर्स जो हैं वो पुलिस कांस्टेबल थे, वो भी वहाँ पर पहुँच गए जैसे ग्रिफिन से पूछताछ करने के लिए। लेकिन इससे पहले ही मिसेस हॉल ने ग्रिफिन से पूछा कि भाई तुम कौन हो, मुझे बताओगे तुम यहाँ कैसे आए, तुम्हारा सामान ऐसे बिखरा पड़ा था। अब ये मैंने आपको बताया है कि ये बड़ा ही क्रिमिनल बेंट था, इसका जो माइंड है जो बिल्कुल क्राइम्स की ओर झुका हुआ माइंड था ग्रिफिन का, और ये बहुत ही शॉर्ट टेम्पर्ड भी था, ओके, क्योंकि आपने देखा स्टार्टिंग में जैसे इसने चैप्टर की स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि इसने उसी मकान की को आग लगा दी जिसमें ये रेंट पर रहता था, right, just because he dislike the owner of that house. तो ये बहुत ही शॉर्ट टेम्पर्ड था, इल टेम्पर्ड था। जैसे ही मिसेस हॉल ने इससे क्वेश्चंस पूछने शुरू किए कि क्या तुम मुझे बताओगे तुम यहाँ कैसे आए और ये क्या तुमने जो लगा रखा था गेटअप तुम्हारा ये ऐसे कैसे बिखरा पड़ा है, तो इसने जो है जो रिएक्शन दिया वो बहुत ही स्ट्रेंज था। उसने कहा कि अच्छा तुम जानना चाहती हो कि मैं कैसे मैंने ये सब किया, तो लो। और उसने देखते देखते वो जो पट्टियाँ थी और जो भी सामान उसने पहना हुआ था वो सब निकालना शुरू कर दिया। और ऑब्वियस है कि जैसे उसने सामान निकाला वो तुरंत ही इनविजिबल हो गया। इधर से मिस्टर जेफर्स आ चुके थे, मीन्स पुलिस कांस्टेबल आ चुके थे इसे पकड़ने के लिए, लेकिन अब वो पकड़ें तो पकड़ें किसे, क्योंकि वो जो बैंडेजेस थी वो सब कुछ निकालने के बाद जो ग्रिफिन था वो तो एकदम इनविजिबल हो गया था। अब मिस्टर जेफर्स को ऐसे थीफ को, ऐसे जैसे मान लीजिए रॉबर को पकड़ना था जिसे वो देख ही नहीं पा रहे थे। अब देखिए इस तरह से वो जैसे वहाँ से फिर बचने में फिर से सक्सेसफुल हो गया ग्रिफिन, और उसने जितना भी सामान है अपना सारा का सारा फिर से फेंक दिया और इवन उसने कुछ लोगों के ऊपर अटैक भी किया। तो अब इस तरह से स्टोरी खत्म हो जाती है कि मिस्टर जेफर्स खड़े रह जाते हैं, सब गाँव वाले वहाँ पर इकट्ठे हो जाते हैं ये देखने के लिए कि भाई हमें पकड़ना है किसे। और कुछ लोगों ने कोशिश भी की कि उसको फिर भी दबोच लें, पकड़ लें, लेकिन उसे अटैक किया, सबको धोखा देकर फाइनली वो है वो वो जो है वहाँ से भाग गया। तो इस तरह से आपने देखा कि ये स्टोरी एक ऐसे साइंटिस्ट के बारे में है जिसने बहुत अच्छी इन्वेंशन की, लेकिन उसका जो काम है उसका जो फ़ायदा होना चाहिए था उस इन्वेंशन का वो बिल्कुल भी नहीं हुआ, बल्कि उसने उससे बहुत सारी ऐसी हरकतें की जो कि उसको नहीं करनी चाहिए थी। एक ह्यूमन बीइंग के रूप में उसने बहुत ही क्रिमिनल जो है इस तरह की चीज़ें की, बहुत ही लोगों को तंग किया, मिसयूज़ किया कुल मिला के। तो ये थी आपकी स्टोरी footprintswithoutfeet. ये uh, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, आपको अच्छा लगा होगा आई होप। लेकिन अभी हम यहाँ पर वीडियो ख़त्म नहीं करेंगे क्योंकि आप सभी बच्चों की ये डिमांड आ रही थी मेरे पास कि मैम क्वेश्चन आंसर्स आप हमें बहुत ही अच्छे से कराइए। तो आ, मैं आपको बता देती हूँ वैसे कि बेसिकली इस चैप्टर में से जो क्वेश्चन है वो थीम बेस्ड आ सकता है और वो जो क्वेश्चन है वो ग्रिफिन पर ही बेस्ड आ सकता है, राइट? कि ग्रिफिन जो है एज अ साइंटिस्ट कैसा था, ओके, तो वो तो आप बताओगे कि बहुत इंटेलिजेंट था और उसने इतनी अच्छी रेयर ड्रग का इन्वेंशन किया, राइट? लेकिन साथ के साथ एक ह्यूमन बीइंग के रूप में वो कैसा था, तो ह्यूमन बीइंग के रूप में हम यही बताएँगे कि he was not at all a good human being. हालाँकि इतनी अच्छी उसने इन्वेंशन की, डिस्कवरी की, लेकिन स्टिल उसने लोगों को लूटा, ओके, इवन लोगों के ऊपर अटैक भी किया, केवल इसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर कि वो इनविजिबल था। अब यहाँ पर मैंने आपके लिए NCERT के सभी जो टेक्सुअल क्वेश्चंस हैं उनके सॉल्यूशंस दिए हैं। मैं आपको क्वेश्चन समझा देती हूँ, आंसर्स के आप स्क्रीनशॉट्स ले सकते हैं या साथ-साथ अपना पेन और नोटबुक लेकर इनको वीडियो को पॉज करके नोट भी कर सकते हैं, राइट? तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, दरअसल ये जो क्वेश्चंस हैं ये पूरे के पूरे चैप्टर में जैसे स्कैटर्ड हैं, ओके? तो मैंने सभी क्वेश्चंस लिए हैं, केवल टेक्सुअल क्वेश्चंस नहीं हैं, ये जो बीच में एडिशनल क्वेश्चंस होते हैं हमारे टेक्स्ट के बीच में, लेकिन हैं ये सभी NCERT के और इन्हीं में से ही एग्जाम में डेफिनेटली आपके क्वेश्चंस आ जाएँगे, या फिर जैसे मैंने आपको बताया कि कैरेक्टर बेस्ड क्वेश्चन, ग्रिफिन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। तो देखिए first question, how did the invisible man first become visible? जो इनविजिबल मैन था वो सबसे पहले जो है विजिबल कैसे हुआ? ओके, तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ड्रग लेकर वो इनविजिबल हो जाता था, वो किसी को दिखाई नहीं देता था। विजिबल होने के लिए उसे क्या करना पड़ता था? यस, विजिबल होने के लिए उसे कपड़े पहनने पड़ते थे क्योंकि उसकी जो बॉडी है वो बिल्कुल ग्लास, शीशे की तरह से हो जाती थी, ओके? लेकिन अगर वो उसके ऊपर कपड़े पहन लेगा तो फिर उसे फिर वो दिखाई देगा, मतलब कि कोई इंसान वहां पर है, ओके? तो देखिए Griffin was completely invisible until he happened to step in some mud which caused him to leave footprints as he walked. His footprints were seen by two boys. Okay, सबसे पहले तो दो लड़कों ने उसके footprints देखे, who followed him as long as the prints were visible. On getting rid of them, वो एक बिग लंदन स्टोर में घुस गया, वहां पर उसने कुछ वार्म क्लोथ्स पहन लिए, ओके? और अब जो है उसे शूज वो सब ये overcoat, okay, white brimmed hat ये सब डाल ली और इस तरह से वो सबको दिखाई देने लगा, यानी कि स्टोर में जाने के बाद उसने जो वार्म क्लोथ्स पहने उनको पहनकर वो सबको दिखाई देने लगा। सबसे पहले वो तभी विजिबल हुआ था, राइट? सेकेंड है, why was he wandering the streets? वो इधर से उधर क्यों घूम रहा था? तो ये आपको पता ही है कि उसने एक ऐसे घर को आग लगा दी थी जहां पर वो रेंट पर रहता था, अब वहां से बचने के लिए, ओके, और लंदन में और भी क्राइम्स उसने कमिट किए थे, जैसे उसने एक शॉपकीपर को भी लूटा था, ओके, तो होमलेस वेंडर वो हो गया था, क्लोथ्स नहीं थे उसके पास, मनी नहीं था उसके पास, इसलिए वो इधर उधर घूम रहा था।
Why does Mrs Hall find the scientist eccentric? Mrs Hall को उसके ऊपर शक कैसे हुआ? तो आप ये देखिए कि एक तो उसने ये आ, सच एक इसमें क्या था कि वो जो आईपिंग था वहाँ पे जैसे इनमें गया था मिसेस हॉल के पास सराय में धर्मशाला में ओके कमरा लेने के लिए तो विंटर का टाइम था सर्दियों के मौसम में वहाँ पे कोई भी नहीं आता था और स्टिल ही विंटर के टाइम विंटर के टाइम में ही केम। तो आ, साथ में वो उसे थोड़ा सा फ्रेंडली होने की कोशिश कर रही थी लेकिन उसने बहुत ही कोल्ड मैनर में उसको रिस्पॉन्ड किया ओके और उसने कहा कि मेरे को कोई डिस्टर्ब ना करे ये आप एडवांस पहले ले लीजिए मैं किसी इंपॉर्टेंट काम से आया हूँ ओके तो इस तरह से मिसेस हॉल को उसका जो नेचर है वो थोड़ा एक्सेंट्रिक लगा। <coughs> और what curious episode occurs in the study अब ये स्टडी जो है ये आया है क्या क्लर्जी मैन के हिसाब से ओके कि क्लर्जी मैन की स्टडी में क्लर्जी मैन के जो प्लेस था वहाँ पे किस तरह से कुछ अजीब हरकतें हुई। तो ये मैंने आपको बताया ही था कि उसको लग रहा था कि someone has come to loot him कोई उसके ड्रॉर में से पैसे ले रहा है डेस्क में से पैसे निकाल रहा है still he could not see him जब उसे वो मेटल की रोड लेकर आया पोकर लेकर आया उसको अटैक करने के लिए मारने के लिए तो भी उसको क्लर्जीमैन को और उसकी वाइफ को कोई भी वहाँ पे नहीं दिख रहा। तो यही एपिसोड हमने यहाँ पर डिस्कस करना है। What other extraordinary things happen at the inn इसके अलावा और कौन कौन सी ऐसी चीज़ें थी जो उस इन में हुई? ओके तो आप ये देखिए कि एक तो क्लर्जीमैन के पैसे जैसे चुरा लिए, किसने चुराए किसी को समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन सभी का शक जो है वो उसी साइंटिस्ट के ऊपर जा रहा था। जब मिसेस हॉल साइंटिस्ट के रूप में गई तो उसे ऐसा लगा कि जैसे कोई बहुत ही पास आकर जैसे सूंघ रहा है उसको या सांस ले रहा है और तभी वो चेयर वगैरह थी ओके उन्होंने उसके ऊपर अटैक कर दिया। तो ये भी एक बहुत ही अलग सी चीज़ थी ओके तो ये सब चीज़ें जो हैं लेकिन कुल मिला के सबको जो डाउट है वो ग्रिफिन पर हो रहा था राइट चाहे वो क्लर्जीमैन के पैसे चुराए हो, चाहे मिसेस हॉल को थोड़ा सा उसका बिहेवियर एक्सेंट्रिक लग रहा हो स्ट्रेंज लग रहा हो राइट सभी का शक जो है वो उसी के ऊपर जा रहा था। और जैसे मान लीजिए लास्ट में तो फिर ये हुआ ही था कि जब पुलिस उसको पकड़ने के लिए आती है तो फिर से इनविजिबल हो जाता है और लोग एकदम से हैरान हो जाते हैं कि इसका तो सिर नहीं दिखाई दे रहा, ये इंसान नहीं दिखाई दे रहा और वो उसको पकड़ेंगे कैसे। अब ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन आया है हमारा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Griffin was rather a lawless person comment okay तो ग्रिफिन जो है वो लॉलेस पर्सन था। लॉलेस का मतलब जैसे कानून को बिल्कुल भी नहीं मानता था और हमेशा कानून को डिसऑबे करता था मीन्स क्राइम्स कमिट करता था और बहुत ही गलत इलीगल काम वो करता था राइट तो देखिए कैसे ये सब पॉइंट्स मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किए हैं। Griffin was a lawless person. His landlord disliked him and tried to get rid of him. In revenge, he set fire to the house and ran away. He had no money, therefore he stole and robbed people after becoming invisible. When he went into the London store, he gave himself the pleasure of clothing. Okay, he fed himself. Uh, Without regard to expense. Later he went to Drury Lane, uh, which was the center of the theatre world. He went to a suitable shop and came out wearing bandages round his forehead, dark glasses, false nose, big bushy side whiskers and a large hat. He was invisible. He was visible then. To escape without being seen, he carelessly attacked the shopkeeper from behind and robbed him of all the money he could find. When he had exhausted all the money he had stolen, he robbed a clergyman. He even attacked the innkeeper and his wife. Uh, then they tried to uh, sneak into his room. Okay, when they tried to uh, sneak into his room. Later, when the police came to arrest him, uh, he threw off his clothes, thereby becoming invisible and running away. Now last question is how would you assess Griffin as a scientist? तो साइंटिस्ट के रूप में आप इसको कैसे असेस करोगे, ग्रिफिन कैसा था? After repeated experiments Griffin had discovered how to make the human body transparent. This was a big achievement. However he misused his discovery for personal gains and for hurting others. Thus though he can be termed as a brilliant scientist, he was not a noble one. Okay, तो ये आपको पता ही है कि बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए उसने। Finally he also became successful inventing that drug through which one can become invisible. तो ये तो आपको पता ही है कि उसने ऐसी ड्रग का इन्वेंशन तो कर लिया था जिसको लेकर इंसान इनविजिबल हो सकता है, वो खुद हो भी गया था, लेकिन उसने इसको किसी अच्छे काम में नहीं लगाया। ओके, तो आपको पता ही है कि साइंस का जो पर्पस है वो वैसे तो देखिए अच्छे कामों के लिए होना चाहिए, राइट, लेकिन ये तो बहुत ही बुरी चीज़ हो जाती है कि भी आप आ, आ, उसको गलत चीज़ों में इस्तेमाल करना शुरू करते, ठीक है, आप उसका उससे किसी का फ़ायदा मत करो, लेकिन आपको किसी से किसी उस चीज़ से किसी का नुकसान भी नहीं करना चाहिए, राइट। तो साइंस का ये है, और लेकिन इसने बहुत ही गलत किया और उसे दूसरों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर दिया अपने बेनिफिट्स के लिए, और इसलिए जो है वो एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट तो था लेकिन एक बहुत अच्छा इंसान वो नहीं था। So that's it for this video. इसमें, uh, इस वीडियो में हमने पढ़ा सबसे पहले तो ये जो चैप्टर है, ओके, footprintswithoutfeet, ये मैंने आपको बताया कि यही टाइटल इस चैप्टर का है और इसी टाइटल के नाम से आपकी बुक का नाम भी डिराइव किया गया है, footprintswithoutfeet. फिर मैंने आपको इसमें शॉर्ट में ऑथर के बारे में एक्सप्लेन किया, फिर हमने डिटेल्ड समरी की चैप्टर की जिसमें हमने सभी पॉइंट्स को डिस्कस किया, किस तरह से स्टोरी हमारी डेवलप होती है, राइट, सब हमने समझा। और एंड में हमने किए NCERT के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और उनके आंसर्स मैंने आपको प्रोवाइड किए। आई होप ये शॉर्ट सी जो वीडियो है आपको पसंद आई होगी और आपको बहुत बेनिफिट करेगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए for more such informative videos. Thanks a lot for watching. Thank you so much.